में आपका स्वागत है आज 18 मार्ट बुर्वाल पिछले कुछ दिनों से हमने देखा है कॉटन कॉंप्लेक्स में भारी उतार चराव के साथ मार्केट ट्रेड करते वे दिखाई दे रहे हैं जहां हमने कल के सेशन में कॉटन के प्राजिस में थोड़ी बहुत तेजी देखी जिदन से मीलर की दिमांड थोड़ी बहुत इंप्रूब होने की बात कर रहे हैं बट अभी भी कॉरोना वाइरस के चलते मार्केट का सेंटिमेंट इंटरनेशनली डोमेस्टिकली काफी यह क्योंकि लोवर एंडिंग स्टॉक है 19-20 का जिसके चलते मार्केट में तेजी आनीजी बट अभी भी करोना वाइरस की वज़े से ग्लोबल ट्रेड और वर्ल एकोनोमी इंपक्टेड है अटकले लगाई जा रही है कि रिसेशन में भी पूरी वर्ल एकोनोमी जा सकती है जिसके चलते मार्केट में कोई बड़े वायर्स अविलेबल नहीं है जबकि हम इंटरनेशनल मार्केट ट्रेड की अगर बात करें तो इस वक्त इंटरनेशनल में कॉटर 58.34 सेंस पे ट्रेड कर रहा है जो कहीना कहीं हम कंटीन्यू पिछले तीन मैने से अगर देखे तो 12 स साइंट से मार्केट टूट के 18 सेंट तक पहुंच चुका है जो कहीना कहीं संकित देता है कि करोना वायर्स ग्लोबल स्लोडाउन के चलते दबाव बना हुआ है कल के ट्रेंट सटप की बात करें तो कल हमने लोगर लेवल से कॉटन के प्राइज में थोड़ी रिकवरी और रेंज 18,200 मतलब दिन के सेशन में हम तेजी देखेंगे जो 18,200 तक दिखा सकता है बट यह सस्टेनेबल बाउस नहीं रहेगा प्रॉफिट बुक करते विए चाहिए विकास करोना वायर्स के चलते एक्विटी कमोडिटी सभी पे हमने मार्जित प्रेशर बनते विए द नीचे जाएगा कल के सेशन में हमने बारी गिरावट जरूर देखी बट प्राइजेस 1725 पर जाके क्लोज होते विए दिखाई दिए आज के सेशन में 1700 का लेवल काफी कृशल है 1690 के स्टॉप लोज से 1730 के करीम लेके चलिए 1770 से लेके 1880-1810 तक के भी लेवल हम कॉटन ख करते वें चलिए या अपनी आधी पोजिशन निकालते वें चलिए विकाउज मार्केट में मार्जिन कॉल बढ़ चुके हैं और उसकी चलते जो भी कमोर्टीज में प्रॉफिट आ भी रहा है तो ट्रेडर वहां से निकलने की चेश्टा बिलकुल कर रहे है तो आज के का इंपॉर्टन सपोर्ट रहेगा कॉंटन सीड अप्रेल वाइदे में और अपसाइड में अगर 17-85 का लेवल तोड़ता है तो अब 1810 तक का लेवल देख सकते हैं बड सस्टेन नहीं करेंगे धन्यबाद